हाय नमस्ते and welcome to my channel myself is Shweta Jha. आज मैं आप सभी लोगों से बात करने वाली हूँ Suma ultra L two chemical के बारे में, जो कि एक लिक्विड detergent है। किसके लिए? मैकेनिकल ware washing detergent के लिए। That means अगर आप चाहें तो जो आपका घर में जो मशीन्स यूज होते हैं उसको सिंगल या -tank क्लीन करने के पर्पस आप ये detergent use कर सकते हैं। घर का लिए नहीं है बेसिकली ये food plant area like restaurant, बहुत बड़े बड़े रेस्टोरेंट में यूज होता है। ये बहुत जगह पे यूज होता भी नहीं है और इसके लिए मैक्सिमम टाइम पे जो है डाइवर्सरी का जो मेंबर आता है, रिप्रेजेंटेटिव आके ही क्लीन करता है। अगर डाइवर्सरी का मेंबर नहीं आता है, कांटेक्ट में नहीं है, तो डाइवर्सरी का मेंबर जो है ईएचएस स्टाफ को ट्रेनिंग देके जाता है कैसे ये Chemical use करना है। तो Chemical आपको कैसे लेना है, सॉफ्ट वाटर में आपको 100 ml से 300 ml लेना है एक लीटर पानी में। इसके बाद पानी पानी का टेम्परेचर 65 डिग्री टू 75 डिग्री रहना चाहिए। इवन पानी भी सॉफ्ट वाटर होना चाहिए। सॉफ्ट वाटर क्या है वो मैं आपको कमेंट सेक्शन में मेंशन कर दूंगी। ये मशीन नॉर्मली क्या होता है ना, ये Chemical जो डाइवर्सरी का डिस्पेंसिंग सिस्टम जो होता है वो कंपनी जो है प्रोवाइड कर देता है। अगर नहीं प्रोवाइड करता और अगर हमारा ऑफिस में ऑलरेडी एक जो होता है डोजिंग पंप होता है, अगर वो है, जो कि मैं आपको लोगो आपको देख पा रहे होंगे, अगर आपका ऑफिस में वो है तो आप फिटर तब आप उसके थ्रू भी ये Chemical use कर सकते हैं। ये Chemical को अगर आप सोचिए डिश वॉशिंग की थ्रू यूज करें, डिश वॉशिंग के लिए यूज कर रहे हैं, तो इस चीज को ध्यान रखिएगा कि डिश वॉशिंग के बाद आप डिश को जो भी प्लेटेस वगैरह है उसको फिर से अच्छे से धो ले, दूध नॉर्मल पानी में धो ले और उसके बाद उसको पूरा ड्राई होने दे, उसके बाद उसको यूज करिएगा। कोई भी हल्का लाइक सॉफ्ट मटेरियल पे यूज मत करिएगा, लाइक एल्युमिनियम सॉफ्ट मटेरियल्स का जो भी सामान है उसमें मत यूज करिएगा। Chemical जो है आपको नॉर्मल रूम टेम्परेचर रखना है, बच्चे लोगों से अवॉइड करके रखना है। अगर आपको इस Chemical के बारे में और भी कोई इंफॉर्मेशन है तो आप लोग आप डाइवर्सरी का जो डिटेल्स जहाँ पे डाइवर्सरी का वेबसाइट है वहाँ पे जाके देख सकते हैं। इवन अगर आप चाहें तो MSDS भी अगर आप Chemical का नाम लिखिएगा Suma ultra L two MSDS तो Chemical का डिटेल्स इंफॉर्मेशन आपको आ जाएगा। सोचिए अगर आप उसके बाद भी अगर आप डिटेल इंफॉर्मेशन में कंफ्यूज है, आपको समझ में नहीं आ रहा है, तो आप triple eight three five two double two four nine पे कॉल कीजिएगा, आपको डिटेल्स इंफॉर्मेशन Chemical के बारे में बता देंगे। अगर किसी भी एम्प्लॉय को ये Chemical use करना समझ में नहीं आ रहा है तो Chemical को यूज मत करिएगा, ये डेंजर डेंजरस Chemical है, पीपीई रिक्वायर्ड है और इस Chemical को अगर आप गलत तरीके से यूज करते हैं तो आपको साथ आपका हेल्थ में भी डिजीज हो सकता है, लाइक आई डिजीज जो मैं नॉर्मली बात करती रहती हूँ। Hope my video is useful about Suma ultra L two chemical के बारे में। अगर आपको कोई भी और भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। आप सभी को मेरे साथ जुड़े रहने के लिए शुक्रिया।